हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम है रबल पांडे और आप देख रहे हैं रबल साट्स दोस्तों भारत में कई चमतकारी का और रहस समय मंदिर है जिसमें दच्छिड भारत में इस्थित भगवान तिरुपती बाला जी मंदिर भी सामिल है भगवान तिरुपती बाला जी का चमतकारिक और रहस में मंदिर भारत समेत पूरी दुनिया में प्रसिद है यह मंदिर भारती वास्तु कला और सिल्प कला का उतकरिष्ट उधारण है तिरुपती बाला जी मंदिर भगवान विश्णू को समर्पित है यह मंदिर आंध धार्मिक मानेताओं के मुताबिक भगवान सरी बेंकेटेश्वर अपनी पत्नी पद्मावती के साथ तिर्मला के निवास करते हैं। मानेता है कि जो भी भक्त सच्चे मन से भगवान बंकेटेश्वर के सामने प्रातना करते हैं उनकी सारी मुरादे पूरी हो जाती हैं। भक्त अपनी स्रद्धा के मुताबिक यहाँ पर आकर तिरपती बाला जी में अपने बाल दान करते हैं। एक अलोकिक और चमतकारिक मंद मंदिर से कई रहस्य जुड़े हैं आये जानते हैं इनके बारे में। कहा जाता है कि भगवान बंकेटेश्वर मंदिर की मुर्ती पर बाल लगे हैं वे असली हैं। ये बाल कभी भी उलजते नहीं और हमेसा मुलायम बने रहते हैं। मानेता यह है कि भगवान खुद करेंगे तो ऐसा लगेगा कि मंदिर स्री अंकेटेश्वर की मुर्ती गर्वग्रिह के मध्य में है। लेकिन आप जैसे ही गर्वग्रिह के बाहर आएंगे तो चौक जाएंगे क्योंकि बाहर आकर ऐसा प्रतीत होता है कि भगवान की प्रतिमाद दाहिनी तरफ इस्तित या कोई भगवान का चमतकार इसका पता आज तक कोई नहीं लगा पाया। मानेता है कि भगवान की इस रूप में माल लच्च में भी समाहित है। इसकी वज़े से स्री वेंकेटेश्वर स्वामी को इस्तिरी और पूरुज दोनों के वस्त पहनाने की परमपरा है। पिरप भगवान की प्रतिमा को पशीना आता है। पशीने की बुंदे देखी जा सकती है। इसलिए मंदिर में तापमान कम रखा जाता है। स्री वेंकेटेश्वर स्वामी के मंदिर में 23 किलोमीटर की दूरी पर एक गाउं है। यहां गाउं वालों के अलावा कोई बाहरी व्यक दही, घी, दूद, मक्षन आद इसी गाउं से आते हैं। गुरिवार को भगवान वेंकेटेश्वर को चंदन का लेब लगाया जाता है। जिसके कारण अधभुत रह से सामने आता है। भगवान का स्रिंगार हटा कर इस नान करा कर चंदन का लेब लगाया जाता है। और जब इस लेब को हटाया जाता है तो भगवान वेंकेटेश्वर के हिरदय में माता लक्षमी जी की आकती दिखाई देती है। स्री वेंकेटेश्वर शामी इस्थित मंदिन में एक दिया हमेशा जलता रहता है। और सबसे चौकानी बाली बात यह है कि इस दीपक में कभी भी तेल या घी नहीं डाला जाता यहाँ तक ही यह भी नहीं पता कि दीपक को सबसे पहले किस ने औक कप प्रज्वलीत किया था। फ़गवान कीर प्रतिमया पर पच्चाई कपूर लगाया जाता है कहा जाता है कि यह कपूर जिजवी पत्थर पर लगाया जाता है वे पत्थर कुछ ही समय में दरारे पड़ जाती है लेकिन भगवान बाला जी की प्रतीमा पर पच्चाई कपूर का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है मंदिर के मुख्यद्वार के दर्वाजे के दाइने तरफ एक छड़ी रखी है इस छड़ी के बारे में मानिता है कि बाले अवस्था में इसी छड़ी से ही भगवान बंकेटेश्वर की पिटाई की गई थी जिसकी वज़े से उनके ठुड़ी पर चोट लग गई थी तब से आज तक उनकी ठुड़ी पर सुकरवार को चंदन का लेप लगाया जाता है ताकि उनका गहाव भर जाए भगवान बंकेटेश्वर की मुर्ती पर कान लगा कर सुने तो समुन्द की लहरों की आवाजे सुनाई देती है ये भी कहा जाता है कि भगवान की प्रतिमा हमेशा नरम बनी रहती है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही यदि वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफेकेशन बेल को दबाना ना बुले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार